हेलो जय हिंद एवरीवन, कैसे हो? I hope सभी लोग बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। सभी को प्यार भरा नमस्कार। Welcome to Navy Pur defence academy यानी Anand Defence Academy. साथियों, आप सभी का मैं एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी के इस अपने परिवार Anand Defence Academy में। साथियों, अभी मैं आनंद इस वीडियो में बात करने वाला हूं नेवी से रिलेटेड हर एक चीज़ जो डिटेल इन्फॉर्मेशन है इस वीडियो के माध्यम से हम लोग आपको प्रोवाइड कराएंगे। NAVY STAGE 2 से रिलेटेड इस वीडियो में चर्चा होगी, ठीक है ना। रिजल्ट को लेकर हम लोग चर्चा करेंगे और हम MERIT LIST आपका जो है कब आएगा, ठीक है ना। हर एक डाउट जो है ना आपका ऑल डाउट क्लियर किया जाएगा, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। कुछ मेल रिप्लाई आया है तो मेल रिप्लाई पर भी हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक है ना। तो मेल रिप्लाई को भी हम समझाएंगे कि क्या मेल रिप्लाई है, जो भी बच्चे मेल रिप्लाई, जिन भी बच्चों को मेल रिप्लाई आया तो वो सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे। और हाँ, आप सभी लोग इस परिवार में नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम लोग का जो परिवार है बड़ा हो सके, ठीक है ना। तो आप सभी लोग का जिम्मेवारी है कि इस परिवार को सपोर्ट करिए। चलिए सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि ये नेवी का जो रिजल्ट है कब आएगा। देखिए, नेवी का रिजल्ट वैसे तो मिड में आने था, मिड अक्टूबर में आने वाला था। ये चीज़ें मैंने आपको बताया था कि मिड अक्टूबर में ये रिजल्ट आपका आने वाला है, लेकिन कुछ रीजंस की वजह से ये जो रिजल्ट है ना डिले हो गया। अभी ये रिजल्ट कब आएगा? लास्ट अक्टूबर में आएगा। कब आएगा मेरे भाई? लास्ट अक्टूबर में आएगा। लास्ट अक्टूबर में ये रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। अभी बोलोगे कि भैया ऐसा तो नहीं होगा कि आप फिर बोलोगे कि नवंबर में आएगा। मेरे भाई कसम से यार, थोड़ी चीज़ें जो है ना डिले हुई है। और मैंने जहाँ तक बात किया तो मैंने, मुझे भी लगा कि हाँ इस केस में इंडियन नेवी क्या क्या ही कर सकती है। तो भाई चीज़ें वाकई में डिले हुई है और उसका मेन रीज़न है, देखिए अभी जो भी स्टेज टू आप लोग का हुआ था, स्टेज टू का क्या है ना कि स्टेज टू आप लोग का होता है पेपर पर, क्या होता है, ओ एम आर पेपर पे होता है, ओ एम आर सीट पे होता है। लेकिन देखिए डिजिटली आपका एग्ज़ाम होता है, जैसे आप मॉक टेस्ट देते होंगे तो उस तरीके से आपका एग्ज़ाम भी होता है, वो ऑलरेडी ऑटो कैलकुलेट हो जाता है मार्क्स वगैरह, ठीक है ना। लेकिन भाई क्या है ना कि यहाँ तो पेपर पे हो रहा है, यहाँ पर आपका एग्ज़ाम जो है ओ एम आर पे हो रहा है, उसको अपलोड किया जाता है। क्या अपलोड किया जाता है? डाटा को क्या किया जाता है? अपलोड किया जाता है, आपको पता होगा, ठीक है ना। डाटा अपलोड किया जाता है और अपलोड कहाँ होता है? डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स जहाँ भी सेंटर्स पे हुआ होगा। मान लीजिए किसी का स्टेज टू कोलकाता में हुआ, किसी का देहरादून में हुआ, किसी का यूपी में हुआ, किसी का देहरादून में हुआ, किसी का दिल्ली में हुआ, किसी का फिर से आपका महाराष्ट्र में मुंबई में हुआ, या फिर गुजरात के जामनगर में हुआ, केरला के कोची में हुआ, आंध्र प्रदेश का विशाखापत्तनम में हुआ, मतलब डिफरेंट सेंटर्स पे आपका जो एग्ज़ाम हुआ, तो वहाँ से जैसे क्या होता है ना कि रिजल्ट बन के सीट आता है, सीट जो आता है कहाँ पर आता है, दिल्ली सेना भवन। दिल्ली सेना भवन से आप लोग का जो भी कार्रवाई होता है, ये सभी चीज़ जो रिजल्ट का प्रोसीजर होता है वहीं से होता है, दिल्ली से, दिल्ली नेवी हेडक्वार्टर से। नेवी का जो हेडक्वार्टर होता है, नेवी का हेडक्वार्टर दिल्ली, यहीं से मतलब जो भी होता है सारा कुछ होता है, ठीक है ना। ये जो इन्फॉर्मेशन है ना, ये आपको अंदर की इन्फॉर्मेशन है, बहुत कम ही लोग आपको बताएगा, ठीक है ना। तो इसमें क्या है ना कि इसमें चीज़ें अपलोड होने में बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है और 90% चीज़ें अपलोड हो गई है, ठीक है ना। सिर्फ और सिर्फ काम कितना बचा है, 10%। मैंने बात किया एक दोस्त से तो बोला कि आनंद ऐसा ऐसा बात है भाई, अभी थोड़ा सा आप जो भी भाई लोग हैं उनको बताओ कि अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो मैंने उनको बोला कि इस महीने के लास्ट तक हो जाएगा क्या, तो बोला कि लास्ट तक तो कंफर्म हो जाएगा। और पहला चीज़, एक चीज़ और भाई, यहाँ पर खुद से मेल भी आ गया है कि अ, मतलब देखिए कोई बच्चा मेल किया था कि हाँ नेवी का रिजल्ट कब आएगा स्टेज टू का, तो kindly keep checking your dashboard, results will be uploaded soon, मतलब रिजल्ट बहुत जल्द अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक है ना। ये फाइनल रिजल्ट की ये बात कर रहे हैं कि result will be uploaded soon, आपको जल्दी ही अप-, रिजल्ट अपलोड हो, लेकिन बैकएंड में काम चल रहा है, 90% ऑलरेडी चीज़ें अपलोड हो गई है, 10% बचा हुआ है, उसके बाद साइट अंडर मेंटेनेंस एक बार जाएगा, उसके बाद रिजल्ट आ जाएगा। लेकिन देखिए जो मैंने बात बताया कि एंड, एंड अक्टूबर में आ जाएगा, तो ये चीज़ें किसी भाई ने मेल भी किया था तो उनको रिप्लाई भी मिला था कि एंड अक्टूबर में आपका रिजल्ट आ जाएगा। मतलब एंड का मतलब क्या होता है, ऐसा नहीं ना तीस तारीख को आएगा, नहीं देखिए पच्चीस तारीख के पच्चीस तारीख के बाद तीस तारीख के बीच में कभी भी आपका रिजल्ट आ सकता है। वैसे एक डेट जो है ना तेईस तारीख बहुत इंपॉर्टेंट होता है नेवी के लिए, क्योंकि इस डेट पे अगर आने का चांस है, इस डेट पे अगर रिजल्ट आ जाता है तो ठीक है, नहीं तो फिर आपका तीस तारीख के बीच में कभी भी रिजल्ट आ जाएगा। मतलब इस महीने में आपका रिजल्ट कंफर्म है। और हाँ, घबराइएगा मत दोस्त, क्योंकि देखिए घबराने से कोई ज़्यादा आपको खुद ही नुकसान होगा, आप टेंशन ना लीजिए। आप मतलब इतना कंपटीशन कम है ना इसमें, बयालीस सौ सोल्जर को लिया जाएगा, बयालीस सौ लड़के हैं आप जैसे बयालीस सौ भाई जो है ना इस बार फौजी बनेंगे, दो बैच मिलाकर, ठीक है ना। एक बैच इसमें इक्कीस सौ लड़का हो जाएगा और इसके बाद वाला में इक्कीस सौ लड़का, और हाँ आप ही लोग में से बयालीस सौ होंगे, ठीक है ना। फिर नया कोई स्टेज टू नहीं होने वाला है। तो जो भी फिजिकल मतलब पास हैं, मेडिकली फिट हैं और रिटर्न में आपका रह गया है, तो भाई आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट फिक्स है। इस बात को लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए कि आप एक सोल्जर बन जाइएगा, ध्यान दीजिएगा। तो आप लोग बस वेट कर लीजिए थोड़ा दिन, लास्ट अक्टूबर में आपका, लास्ट अक्टूबर में आपका रिजल्ट आने वाला है, ठीक है ना। अभी देखिए हम लोग का साथ आप जुड़कर पढ़ाई करना चाहते हैं तो हम लोग का एप्लीकेशन भी है, तो एप्लीकेशन से आप पढ़ाई करिए। लेकिन क्या है ना कि हम लोग का एप्लीकेशन में अभी जो है ना दिक्कत चल रही है। तो जितने भी लोग हैं ना, मैं देखिए ऐसा नहीं है कि एक बार हम लोग का एप्लीकेशन क्रैश कर गया तो जो कोर्स लिए हैं उनका कहानी ख़त्म, नहीं मेरे भाई। जितने भी लोग हैं, दस लोग हो या दस हज़ार लोग हैं या जो भी लोग हैं, तो भाई उनका प्रॉपर तरीके से फिर से नया ऐप बनेगा या फिर जो भी नया कोर्स लॉन्च होगा उसमें उनका पहले सबसे पहले उनका खुद से ऑटो लॉगिन हो जाएगा, उस बैच में वो खुद से ज्वाइन हो जाएंगे। तो देखिए हम लोग बच्चों को एकदम प्रॉपर हेल्प करना जानते हैं, ठीक है ना। तो साथियों आप सभी लोग सपोर्ट करिए, इस वीडियो को शेयर करिए ताकि जो भी भाई लोग हैं ना एक रियल इन्फॉर्मेशन उनको मिल पाए, ठीक है। और हाँ, बात है कि नेवी का, तो नेवी में मैं आपको बता रहा हूँ कि पूरा यूट्यूब पर आपको बता रहा हूँ, ऐसा कोई बंदा नहीं होगा ना जो नेवी खुद क्वालिफाई किया हो और आपको यूट्यूब पर बता रहा हो, ठीक है ना। तो जो भी यूट्यूब पर हम बता देंगे सबसे बेस्ट बताएंगे मेरे भाई। तो आप सभी लोग ट्रस्ट करते हैं, उम्मीद करता हूँ कि आप वीडियो को शेयर करेंगे। और हाँ, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर देना। और एक व्हाट्सअप ग्रुप जो होता है ना व्हाट्सअप का ग्रुप, तो उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप देख लेना, या फिर कमेंट बॉक्स में भी डाल दूंगा, आप लोग वहाँ पर ज्वाइन हो जाना, ठीक है ना भाई। इतना कुछ समझ में आया तो आप लोग का रिजल्ट एंड ऑफ अक्टूबर, ठीक है। एक रिप, एक और मेल मैं दिखाता हूँ जिसमें एंड अक्टूबर लिखा गया है। यहाँ पर देख सकते हो कि dear candidate please will be upload by end October लिखा गया है। यहाँ पर थोड़ा सा चेंज कर दिया गया डी एम पी आर। देखिए डी एम पी आर का मतलब क्या होता है, D M P R Indian navy का ये मैन पावर कंडक्टिंग एजेंसी है। जैसे होता है ना कि इंडियन आर्मी का जैसे एक बोर्ड होता है कि हाँ हम बच्चों को हम ही रिक्रूट करेंगे, तो डी एम पी आर जो है ना इंडियन नेवी का रिक्रूटिंग टीम है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, जो भी आप रिप्लाई, जो भी आप मेल करेंगे तो रिप्लाई डी एम पी आर से ही आता है। और ये आज से नहीं, दो हज़ार बीस के बाद से जब भी हम भर्ती देख रहे हैं तो ऐसे ही आता है रिप्लाई, डी एम पी आर से रिप्लाई आता है। और हाँ, ये रिप्लाई कुछ हद तक सही होता है, कुछ हद तक क्या ये एंड अक्टूबर बोला जा रहा है, जो चीज़ें हम बोले हैं आपको, तो ठीक है ना। तो इतना कुछ समझ गए, ज़्यादा लोड मत लीजिए। और हाँ, आप लोग थोड़ा सा अपना हेल्थ जो है ठीक ठाक कर लीजिए, हेल्थ हेल्थ पर थोड़ा सा देख लीजिए, ध्यान दे दीजिए, दस पंद्रह दिन समय है। जिनका भी जैसे ओवर वेट है, जिनका भी वज़न ज़्यादा है, तो वज़न ज़्यादा है तो थोड़ा रनिंग वगैरह करिए, ठीक है ना। और अगर आपका वज़न कम है तो फिर थोड़ा सा आप वहाँ पर ऑयली चीज़ खाइए, जैसे घी हो गया, आप बनाना वगैरह ले सकते हैं, और चावल खाइए, चावल ज़्यादा खाइए, यानी राइस आपको ज़्यादा खाना है ताकि आपको जल्दी से जल्दी आप फैट बर्न कर सकें, ठीक है ना, जल्दी से जल्दी आप फैट गेन कर सकें, ठीक है। तो ये चीज़ें आप कर सकते हैं। और हाँ, थोड़ा सा आप अपने फैमिली के साथ रहिए, फैमिली के साथ रहिए। हो सकता है देखिए, क्योंकि देखिए आपका जब ज्वाइनिंग आएगा तो उसके बाद आप फैमिली से लगातार चार महीने दूर रहेंगे, चार महीने दूर रहेंगे फैमिली से, चार महीने दूर, और आप नए बच्चे हैं एकदम, मतलब एकदम जो होता है ना नए, आप एकदम नए जो कि घर से बाहर नहीं निकले हैं, और चार महीने माँ बाप से दूर रहिएगा तो आपको कैसा फील होगा, तो सोच लीजिए। तो आप लोग थोड़ा सा फैमिली में टाइम दीजिए, ठीक है ना। उसके बाद आप लोग अपना माता पिता का ख्याल रखिए, क्योंकि देखिए जो भी चीज़ें आप लोग करने वाला था आप लोग कर दिए हैं, अब बस बाकी है भगवान के ऊपर। और हाँ, आपको मेरे ख्याल से देखिए हर एक बच्चा इसमें शॉर्ट लिस्ट हो जाएगा, ठीक है ना। इस बैच में कुछ होंगे आधा शॉर्ट लिस्ट, अगला बैच में आधा शॉर्ट लिस्ट, कंपटीशन बिल्कुल जीरो है। देखिए क्यों, क्योंकि देखिए फिजिकल का रेट था चालीस से चालीस परसेंट से लेकर पचपन परसेंट तक जो लड़के थे पास हो रहे थे, और उसके बाद जो भी पास हो रहे हैं तो आधा पास हो गए। उसके बाद मेडिकल का रेट था फिफ्टी परसेंट लड़का री मेडिकल वगैरह मिलाकर फिफ्टी परसेंट लड़का पास हो रहे थे। भाई कंपटीशन बचा ही कहाँ। तो आप ध्यान से देखिए, आप एक सोल्जर बन चुके हैं अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो, ठीक है ना मेरे भाई। वीडियो को फैला दीजिए, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिए। बाकी आप हमारी भी जो भी है, हमारी भी मतलब, मतलब महत्वाकांक्षा है कि आप एक सोल्जर बने, देश की सेवा करिए। और देखिए कुछ चीज़ें ऐसी होती है ना कि जैसे देखिए आप देखिए आपका अगर सिलेक्शन होता है तो इसमें कौन को खुश होगा। देखिए मेरे से आप पढ़ाई किए हैं, मेरे से आप पढ़े हैं, तो मैं जाहिर सी बात है कि मुझे खुशी होगी कि हाँ मैंने इतना रिजल्ट दिया, नेवी में इतना सिलेक्शन दिया। आपके माता पिता खुश होंगे, या फिर आपने ऑफलाइन में पढ़ाई किया या ऑनलाइन में कहीं भी टीचर से पढ़ाई किया तो वो लोग खुश होंगे। और हाँ, आपके जो एक रियल फ्रेंड होगा ना, जो कि आजकल के डेट में कमी होते हैं, तो वो खुश होगा। और हो सकता है थोड़ा सा आपके वाला या वाली खुश हो सकती है, और उसके बाद माता पिता। उसके अलावा भाड़ में जाए कोई आपकी तरक्की से खुश नहीं होने वाला, ना ही आपके पड़ोसी, ना ही आपके रिश्तेदार, जो भी रिलेशनर्स होंगे तो सब लोग को फट जाएगी। तो इसलिए उन लोगों का फटने वाला है इस बार। तो आप सभी लोग बस अपना ख्याल रखिए। थोड़ा बाइक वाइक से बहुत सारा केस आता है लास्ट टाइम कि भैया मेरा बाइक से एक्सीडेंट हो गया, तो जो भी बॉयज़ एंड गर्ल्स कैंडिडेट हैं, थोड़ा गर्ल्स लोग भी स्कूटी वगैरह से दूर रहिए और बॉयज़ कैंडिडेट बाइक वगैरह कम चलाइए, ठीक है ना। अपना जो है बॉडी का ख्याल रखिए, क्योंकि देखिए मेन आपका डिफेंस में क्या चाहिए? डिफेंस में बॉडी चाहिए, इसीलिए तो आपका प्रॉपर बॉडी का टेस्ट हुआ होगा। स्टेज टू में आपको पता चल गया होगा औकात कि हाँ डिफेंस क्या चीज़ है, किस तरीके से चेकिंग होती है मेडिकल में। तो आप लोग ऑलरेडी डिफेंस पर्सन बन चुके हैं, ठीक है ना। देखिए एक कहा जाता है कि डिफेंस में ज्वाइन करना ही नहीं बट बल्कि डिफेंस की तैयारी करेंगे ना तो आपको डिफेंस जैसा रुतबा आ जाएगा। जैसे बोलना या फिर बैठना या फिर आपने भर्ती प्रक्रिया के हिस्सा होंगे तो आपको पता चल गया होगा कि किस तरीके से डिफेंस में होता है, क्या होता है। तो ऑलमोस्ट इस वीडियो में बहुत ज़्यादा हम आपको बता दिए, ठीक है ना। अगला वीडियो उम्मीद करता हूँ कि बनाना ना पड़े, आप लोग इस वीडियो को समझ जाएंगे, ठीक है ना। बाकी कोई भी डाउट होगा आप पूछ लीजिएगा। वंदे मातरम, जय हिंद। अपना ख्याल रखिए, अपने माता पिता का ख्याल रखिए।